सब लोग अपना कागजपन निकालो कागजपन निया तो फोन निकालो मैं बताऊंगा कि आम आदमी पार्टी की सरकार आने से हर महीने कितना फायदा होगा तो मोटे मोटे तौर पे तीन हजार रुपे महीना तो बिजली का बिल बचेगा, बचेगा की नहीं बचेगा, दो हजार, तीन हजार मान लो, तीन हजार रुपे तो बिजली का बिल बचेगा, फिर आपके परिवार में जितने स्कूल जाने वाले बच्चे हैं, पढ़ाई कर करने वाले बच्चे यह अभी आप एक बच्चे पίναι कम महीना कर ने के लिए स्कूल में करते हो की नी करते थे íसकों कि तीन हजार कम से कम खर्च हो जाता है कि थेन बच्चे हो तो दस हजार उस्व महीनाा लंगब खर्च चाहता है अब आपके बच्चों की फीस की चिंता करने की जरूरत नहीं है, केजरी वाला आपके बच्चों की फीस बरेगा आपके लिए स्कूल बनवाएंगे, दिल्ली में खूब शानदार स्कूल बनवाएं हमने पूरे गुजरात के अंदर मैंने प्लानिंग करी है, गाउं गाउं के अंदर स्कूल बनाएंगे, शानदार स्कूल बनाएंगे, अमीरों के बच्चे भी पढ़ेंगे, गरीबों के बच्चे भी पढ़ेंगे, दिल्ली के अंदर एक ही डेस्क पे, जज का बेटा, आये सफसर का बेटा और रिक्षेवाले का बेटा एक साथ बैठके पढ़ते हैं अब दिली में मजदूरों के बच्चे डाक्टर बन रहे हैं रिक्षेवाले का बच्चा इंजीनियर बन रहा है वकील बन रहे हैं गरीबों के बच्चों का बड़े शानदार उनके सोचो जब डॉक्टर बनेगा एक रिक्षे वाले का बच्चा उसकी महीने की कमाई होगी तीन लाख रुपए वो अपने माबाप की गरी भी दूर करेगा आपके घर में जितने बच्चे हैं उनको शानदार शिक्षा दूँगा उनकी फीस की उनकी कापी किताब की ड्रेस की चिंता करने की जरूरत नहीं है आपका भाई आपका बेटा केजरी वाल सारा इंतजाम करेगा आपके बच्चों के शिक्षा गा तो दस हजार उपे इसके बच गए तीन हजार उपे बिजली के बच गए आपके घर में कोई बिमार होगा चिंता मत करना भगवान ना करे बिमार हो कोई ना बिमार हो सब लोग स्वस्थ रहें लेकिन अगर आपके घर में कोई बिमार होगा उसके इलाज का सारा खर्चा मैं दूँगा उसका इलाज उसकी दवाई, उसका टेस्ट, उसका एड्मिशन, उसका ऑपरेशन दिल्ली के अंदर हमने सबका इलाज मुफ्त कर दिया दो करोड लोग चाई अमीरों चाई गरीबों चाई इस जातका हो चाई उस जातका हो चाई बच्चा हो चाई आम सबका इलाज मुफ्त कर दिया शांदार बड़े बड़े ऑस्पिटल बनाए है शांदार महला क्लिनिक बनाए है गुजरात में मैंने पूरा प्लान बनाया है हर गाओं में महला क्लिनिक बनाएंगे बीस हजार महला क्लिनिक बनाएंगे नई- नई अस्पिताल खोलेंगे याद करके देखो जब करोना हुआ था गुजरात के अंदर कितना तड़पे थे आप लोग कितना फोन किया था भाजब वालों को किसी ने आपका फोन ने उठाया किसी ने आपका फोन ने उठाया अब आपको चिंता करने की जरूरतनी आपका भाई आ गया है आपका बेटा आ गया है मैं आपका इलाज कराऊंगा भगवान ना करे आपके घर कोई बिमार हो लेकिन अगर कोई बिमार होगा उसका पूरा इलाज का खर्चा सरकार देगी आपका भाई देगा केजरिवाल करते हैं बीमारी में दवाईओं में सारी दवाईया मुथोज़ंगी तो 5000 रुपए इसके बच गए te noisy network बिजली 10000 रुपए शिक्षा 5000 रुपए दवाईयों के 18000 रुपए कि उसके बास जितनी अपनी बहने हैं 18 साल से ऊपर की बहनेयैं कोलिज जाती है कि उनकी पढ़ाई रुक जाती है पैसे नहीं होते बाप के पास मैं बहुत सारी ऐसी बच्चियों को जानता हूँ जो घर में बैठ जाती है क्योंकि पिता जी के पास पैसे नहीं है 18 साल से उपर की हर बेटी के हाथ में हर महीने उसके अकाउंट में हजार हजार रुपे डालेंगे हर मा के अकाउंट में 18 साल से उपर की जितनी भी महिलाएं है हर एक के अकाउंट में हजार हजार रुपे डालेंगे और अगर एक घर में तीन महिलाएं है मा हैं या सास है एक बहु है एक बेटी है तो 1000-1000 तीनों को अलग-अलग मिलेंगे तीनों की अकाउंट में 5000-1000 रुपे अलग जाएंगे तो 3-1000 रुपे महीना ये हो गया कितने हो गए 21-000 रुपे और अगर आपके घर में कोई बेरोजगार बच्चा है उसके रोजगार का भी इंतजाम मैं करूँगा दिल्ली में पिछले पांच साल में मैंने बारा लाख बच्चों के लिए रोजगार का इंतिजाम किया बारा लाख बच्चों को भगवंत मानजा साब ने पिछले छे महीने में बीस हजार नई सरकारी नौकरिया निकाली है आपके बच्चों के लिए भी रोजगार का इंतिजाम करूंगा और जब तक रोजगार नहीं मिलता तब तक हर महीने उसको तीन हजार रुपे महीना बेरोजगारी बत्ता मिलेगा अगर आपके घर में दो बेरोजगार हैं तो छे अजार रुपे हो गए तो 27,000 रुपे महीने का फाइदा होगा मादमी पार्टी की सरकार से सही है की नहीं है गलत तो नहीं बोल रहा सारा हिसाब किताब करके दिखा दिया